मैं आपको बता दूँ कि राजिस्थान में आज भी ED की चाप हमारी चल रही है और इसको कॉंग्रेस पाटी इसके जरीए एक संपती लेने की सानुभूती लेने की कोशिश जो है वो करना चाहती है कि आखिर चुनावू में ED इतनी एक्टिव क्यों हो जाती है लेकिन जनता के बीच में अशुक गहलोत को इसका कोई प्रभाव मिलेगा या नहीं मिलेगा इसका कोई इससे कोई कुछ हासिब होगा या नहीं होगा यह अभी पर्ष तोर पर नहीं कहा जा सकता हम आपको आगे बढ़ने से पहले यह बता दें कि राजिस्थान का पिछला उपिनियन पोल क्या कह रहा था यह उपिनियन पोल हमने 20 अक्तूबर को दिखाया था आपको 15 दिन के अंदर कितना बदला है राजिस्थान का परिद्रिश यह आप देख लिजे 125 सीट तक पहुंचती भी दिखाई दे रही थी हमको आज से 15 दिन पहले तक भारती जनता पार्टी कॉंग्रेस पार्टी बहतर पर रुकती हुई ठहरती हुई दिखाई दे रही थी पीछे आप जाईए 2013 को याद कीजे कॉंग्रेस पार्टी चुनाव केवल हारी नहीं थी बहुत बुरी तरह चुनाव हारी थी केवल 21 सीट पर जाकर के सिमट की थी कॉंग्रेस पार्टी उस लिहाज से अगर आप देखेंगे तो पिछला ऑपीनियन पोल भी अगर 22 पर कॉ हम यहां भी तो दिखाई दे रही है कि आज कॉंग्रेस पार्टी इस चुनाव को नजदीकी चुनाव बनाने की हालत में नजर आती है लेकिन यहां से उसको वो और करीब का चुनाव बना पाई है या फासला भारती जनता पार्टी बढ़ा रही है अगले एक घंटे के अं जानी जैपूर से लगता इलाका रारिस्थान में जिसको दूनारक शेतर भी कहते हैं जैपूर और धौलपूर के इस रीजन के बड़े शेहर मिला करके 48 सीटें रारिस्थान की विधान सभा में बनाते हैं और जैपूर ग्रामीन, जैपूर, अलवर, भरतपूर, करॉली, धौलपूर और दौसा, ये लोग सभा सीटें हैं जिन से मिलकर के एक शेतर बनता है, ये राजवर्दन राठोर गालाका है, बीजेपी के सांसद बालकनात भी यहीं से आते हैं, जिन के लिए योगी आदितनात ने परचार किया है, बालकनात के अलावा विश्वेंदर सिं दौनपूर राजगनाने से आती हैं, अब ये जैपूर दौनपूर का इलाका किसे जिता रहा है, आएए, रादिस्थान के पहले इससे का पहले क्षेतर का उपीडिन पूल आपके सामने हम रखते हैं, फिर वदा दो, फाइनल उपीडिन पूल है, वोट पढ़ने से पहले इन 48 सीटों में आप देखिएगा, भारती जन्ता पार्टी बढ़त बनाती भी दिखती है, 26 सीटें इस इलाके में बीजेपी जीट सकती है, और 2018 के तुन्ना में 18 सीटें जादा होगा, यारी पिछली बात के वाल 8 सीटें बीजेपी यहां पर जीती थी, अब वो 28-26 तक प आपको जो कैपिटल एरिया है, राजस्तान का, जैपूर का इलाका और दोलपूर का इलाका, उसके बीच में आपको सपर्च तोर पर दिखाई दे रहा है, यहां पर भारती जन्ता पार्टी नंबर वन पार्टी बनकर ओभरती हुई दिखाई दे रही है, और बहुत सारे बड़े चेहरे जो इस इलाके से आते हैं, संजीव जी पाथ साल में बई होता वा दिखाई दे रहा है जो पिछले तीन दश्रक में होता वा दिखाई दिया, कम से कम इस इलाके में? देखे बिलकुल ये इन चुनावों की बानगी आपको इस क्षेतर से मिल जाती है, आप जिसको दूंड़ोर रीजन कह रहे हैं, जिसमें जैपूर से लेके धौलपूर तकी सीट्स है, उसके अंदर से अगर हम जैपूर डिस्रिक्ट की सीट्स हटा दे हैं, और सिर्फ पूरी सीट्स रिपीट करने ही कोई गुझाईश नहीं है, क्योंकि क्या है कि इस पूरे एरिया में गूजर वोट का बहुत महत्म है, और पिछले एलेक्शन में कुछ लोकल कारणों की वज़े से, और अफकोर्स पाइलिट के प्रभाव के वज़े से, गूजर और मीना जो दो ड जब कॉंग्रिस पार्टी आपकी ने सुनती तो हम आपकी क्यों सुनें, ऐसे खूब सारे वीडियो चल रहे हैं सोशल मीडिया इस तर पे, जैसे फॉर एग्जामपल आप यही सवाय मुधुपर वेल्ट की सीट शेट करॉली है, जहां से दर्शन सिंग गूजर कॉंग्रि पर आजाती है, तो कि जो उसकी पूरी 83 गणित थी 2018 की, वो बहुत कुछ 80 फीसद इस क्षेतर पे केंदरत थी, और यहां पर वो पिछड़ती हुई दिख रही है, तो जैसे हैसा आपका सर्वे खुलेगा, एक दो चीज़ों पर मेरा शायद आपके पिछले ओपिनियन पॉ तो उसके लिए खराब संकेत है यह, हमारे साथ दोनों मेहमान BGP Congress और Congress से जुड़ चुके, राकी राठोड जी, भारती जंता पार्टी की राश्री प्रवक्ता हमारे साथ है, राकी जी स्वागत है, आपका स्वाड़निम चतुरुवेदी जी हमारे साथ Congress Party से जोट है, च टॉंक सवाई माधिपूर, कोटा और जालावार बारा, टॉंक सचिन पाइलेट का इलाका अपना है, लेकिन सचिन पाइलेट के बारे में और लोग खासतोर पर गुर्जर समुदाय की लोग क्या मन बना रहे हैं, वो आपने संजीर जी की उपीरेन में जान लिया, सचिन प पार्टी यहां पर 13 सीटें जीत सकती है, और ये 2018 की तुल्ला में दो सीटें जादा है, बीजेपी अपनी प्रदर्शन को बेहतर कर दे है, कॉंगरेस पार्टी यहां पर 11 सीटें जीती दिखाई देती है, ये एक सीट का नुकसान है, और एक और सीट जो कम हो रही है, वो सकती हैं, अन्यकी टैली से कम होती है दिखाई दे रही है, तो यहां भी आपको दिखता है, जैसा जैपुर धोलपूर के रीजन में आपको देखाता है, बीजेपी बैतर करती है, पिछले चनाओ की परिस्थितिती में, उसकी तुल्ला में, ऐसा ही साफ-साफ आपको दिख रहा है, बहतर कर रही है, अठारा से काफी अच्छा कर रही है, कॉंग्रेस पार्टी का ग्राफ नहीं से जा रहा है। पानी पिलाने जैसे विभाग की अंदर हम देख रहे हैं, दो दिन दिन से इडी जो है, और इन फेक्ट पहले भी, दोड़ाई महीने भी एक्षिन हुआ था, और राजिस्तान से बहतर कौन समझता इस बात को की पानी की वैल्यू क्या है, लेकिन ऐसे विभाग में भी घोटा के लीडर्स हैं, उनका इंवल्मेंट है, वो बहुत ही गंभीर विशह है, और जिस तरह से ब्रश्टाचार हमने हर लेवल पर देखा, वो बहुत जरूरी चीज़ है, इसकी विज़े से राजिस्तान के जो लोग हैं, वो अस्यप्न ही करेंगे किसी भी हालत में कॉंग्रेस पार्टी को, क्योंकि देखिए, मुख्यमंत्री जी पहली बार तो मुख्यमंत्री है नहीं, इन्होंने पहले भी दो बार जो है, राजिस्तान में मुख्यमंत्री पद को समाला है, लेकिन इनके कारेकाल के बार 2003 में, 56 पे, 2013 में 21 सीटों पर आकर के कॉंग्रेस पार्टी न बहुनाने की कोशिश करेगी, कोशिश आप लोग भी कर रहे हैं, सिंफ़ती की गेन करने की, बताने की की भी देखिए, केंदरी के हाथ में जो है, एक आउजार लगया है, केंदरी एजेंसियों के तौर पर तो वो उसका इस्तेमाल कर रही है, 36 गढ़ में हमने दिखाया अ जिया, आप आरी में चुनाब में वोट मांते वे राजिस्तान की जन्ता से किया था, और यहां पर पानी की जो समस्या है, उसको लेकर के बहुत लंबा और बड़ा आंदोलन यहां पर चला क्योंकि 41% पॉपुलिशन आती है, और करीब 82 सीटे आती है, इन सीटों पर भारतिय जन्ता सर्वे लेकिन मेरा सर्वे और हमारा जो साइंटिफिक सर्वे हमने करवाया, वो यह बताता है कि यहां पर भारतिय जन्ता पार्टी का सुप्रा साफ होने वाला है, भारतिय जन्ता पार्टी का कोई बड़ा नेता आज राजिस्तान के इस इलाके में प्रचार करने के लिए तैयार नहीं है कोई जाने के लिए तैयार नहीं है यहाँ पर जब जब गए इनकी जन सबाओं से लेकर के यात्राओं तक में अभाव रहा जनता का और हमारी जो रैली और मिटिंग्स और सारी जो सबाएं हुई वो जबरदस भीड के साथ हमने देखा आपका हो सकता है सर्व हम दिखाएंगे जैसे पहले हारें उसी तरह बुरी तरह हारेंगे क्योंकि आज चोड़ चुकिए दूसरे कारण में बता हमारी जी मैंने केवल 22 सीट का सर्वे रखा आप कहरें कि आप सम्मान करते हैं हो सकता है जब तक सर्वे खतम करें आपका सम्मान और बढ़ जाए अ मैंने यह जो आपने अभी जिस मुद्दे का जिकर किया यह एक बहुत बड़ा मुद्दा राजिस्तान के अंदर है ऐसी ऐसी बात नहीं है कि इसका कोई जोर नहीं है लेकिन क्या जो आप बता रहें कि यह बहुत बड़ा डिसाइडिंग फैक्टर होने जा रहा है इस पर राकी जी कुछ बोलना चाह रहीं थी है पूर्भी राजिस्तान के नहर परियोजना का जो मामला है इस पर कॉंग्रेस पार्टी आपके खलाप खूब प्रचार कर रही है राकी देखे सौरब जी दो बाते मुख्य तौर पर अभी स्वाणिम जी ने कही सबसे पहले महंगा तो राजिस्तान का 6.53% आ रहा है यानि महंगाई राहत कांप लगाने के बावजूद भी अगर पुरे देश में सबसे जदा महंगाई है तो राजिस्तान में क्योंकि यहां महंगा पिट्रोल, महंगा डीजर और महंगी बिजली है तो इसलिए महंगाई की कितने भी क्लेम करें लेकिन अल्टिमेटि धरातल पे वो इंप्लिमेंट नहीं हो पाया जो राहत आप देना चाहते तो वो कुई नहीं जहां तक ERC प्रात कर रहे थे एक ब्रह्मकिर सिती लगातार कॉंगरस में यह पैलाई कि प्रधान मंत्री जी ने अजमेर में और जैपूर के अंदर किया था उन्होंने साफ साफ यह ता था कि टेकनिकल तौर पे इसकी जांच करा के हम इस बात का प्रयास करेंगे साकरात्मक रुखन अपनाते हुए ERC को नाशनल जो एप्रोजिक्ट अनाउंस करेंगे लेकिन मैंने आपको फिर जल जीवन मिशन की बात पताई पानी पानी कि बात करतें राजिस्तान के लिए खोटाले की बात सरगारे इन उन्होंने सिर्फ ऑड जोसरी घो कई किरेंगे बात करेंगे लोगों के बीच में सवाल के गए थे लोगों के बीच पे पैधे कि आधे इसका क्या मक्सद आ और इसका मकसद सीधे करॉप्शन पर प्रहार करना है 46% लोगों का मानना है कि नहीं ये विरोधियों को अपने राजरेतिक प्रतिद्वन्दियों को ठिकाने लगाने का एक अस्त्र है जो मिल गया है केंदर के हाथ में क्योंकि एजेंसिये तो उसका इस्तमाल करेंगी लेकिन दारिस्तान में 50% से ज़्यादा लोग मानते ब्रस्टा चार मिटाना है इसलिए ये कारवाई तो होनी चाहिए हर्श्परदेची देकि मुझे लगता है कि इसमें जनता बहुत साफ साफ एक कहें कि अंतर देखती है और उसंतर के आधार पर भरोसा करती है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की जो निजी छवी है वे इसमें बड़ी काम आती है एजेंसियां तो जब भी रहेंगी वो केंद्र सरकार के अधीन होती है सर्वोच नियाले ने कहा था यूपिय के समय में कि ये तो पिंजरे में बंद तोता है सीबियाई के लिए कहा था तब ED उस तरह से काम भी नहीं करती थी तब तो इक तरह से कहने उसके पास अधिकार थे अधिकार इस सरकार में बढ़े लेकिन धरष्टाचार को लेकर अगर करोडों रूपए मिल रहे हैं जगा जगा अगर साफ साफ दिखराय की एजेंसियां जब वो पकड़ती हैं तो उसके जो तार दिखते हैं वो देश से बाहर तक चले जाते हैं तो लोग सोचते हैं कि अखिर ये हो क्या रहा है अब जैसे उदाहरण के लिए राजस्थान की जो एसीवी है एंटी करफशन ब्यूरो उसने जब सचिन पाइलट जी सरकार तोड़ने के लिए गए तो उसने सबके फोन टेप करा लिए यहां तक कि सचिन पाइलट का भी कराया कमाल की बात यह है कि आज तक किसी भाजपा के नेता को नहीं पकड़ा पकड़ा किसको ED के दो अधिकारियों को ED ने क्या किया उन दोनों को सस्पेंड किया P.A. में लेके तहत मामला दर्ज किया अब जाहिर है दोनों की गिरफतारी हो चुकी है दोनों को उपर मामला चलेगा अब यह फर्क दिखता है यहां साफ साफ दिखता है कि जब कारवाई हो रही है तो नेता पकड़ में आ रहे हैं यहां आप अधिकारी को पकड़ के कह रहे हैं कि ED हमें पकड़ेगी दो हम भी पकड़ेगी इसका मतलब जनता के मन में जाता है कि दरसल आपके उपर कारवाई सही हो रही थी लेकिन कहीं से दबाव बनाना है और राजस्थान की सरकार के उपर अलग-अलग मामलों में कई ऐसे भरष्टाचार के मामले हैं जो गंभीर जनता पर सेप्षं पर देखती है। नरेंद मोधी की चवी काम कर जाती है। आपके सामने में लगते हैं सर्वे बीजेपी के नेता प्रतिपक्ष, राजेंद राठोट, कॉंग्रेस के प्रदीश रदेश गोविन डोटासरा शिखावटी से ही आते हैं 24 सीटों का सर्वे आपकी स्क्रीन पर अब आ रहा है भारतिय जनता पार्टी इस इलाके में भी कॉंग्रेस से आगे 11 सीटें जीतने भी दिखाई देती है ये 6 सीटों का इजापवा होगा 2018 से कॉंग्रेस को 3 सीटों के नुकसान के साथ 13 सीटें जीतने के आसार बनते दिखते हैं अन्य कोई यहां पर कोई सीट नहीं मिलती हुए दिखती तीन सीटों का लुकसान अन्य के लिए भी यहां पर होगा लेकिन आप जैपुर ढोलपूर की बात करें कोटा टॉंग की बात करें उसी में शेखावटी भी जोड़ दीजे तो अभी तक तो यूनिफॉर्म ट्रेंड दिखाई दे रहा है भावेश आपके सर्वे के मुदाविट बीजेपी के पक्षट स्थाइड कर रहे हैं वहाँ पर बात करें लेकिन लाश्ट आते-आते आते आप देखेंगे वहाँ निफ्स पुराने चेहरों को दोराया गया जिसके वजह से आप देखें से पिछला सब्शा वाँ हमारा देखेंगे तो इन सब रीजन में बीजेपी इस से ज़्यादा अच्छा करती हुए दिख रही थी लेकिन चुकि सिखावटी की हम लोग अभी बात के तो सिखावटी देखें ट्रेडिशनली वहां पे कॉंग्रेस वहां पे मजबूत रही है इससे पहले जब हम लोग कोटा की बात करें तो कोटा में बीजेपी ट्रेशनली वहां पे मजबूत रहती है यह है दूसी बात है कि पूरे रास्थाम आप देखें जो असो गैलोत का जो पिछले 5-6 महीने में जो भी एक प्रिवरीज कियें वो एक कहीं न कहीं कुछ effective तोर पे दिख रही है कि वो काम करते देखें जिसके वज़े से आप देखेंगे कि Congress जो यदि हारती है तो बहुत बुरी तरह हारती इसमें आप देखेंगे कि लगभग लगभग मैं ये तो नहीं करूँगा कि बहुत अच्छे इस्तिती म पोल में तब भी 70 के अराउंड आसपास उसने मेंटीन किया हुआ है अपने आपको बिलकुल देखें एक historical data बहुत important है वहाँ पे देखेंगे आप पिछले तीन चार बीधानसवा में आप देखेंगे 2003 की बाद हम लोग बात कर रहें वहाँ पे 54 ऐसी सीटे है जहां पे Congress का भी जीती नहीं वहाँ पे से बीजेपी जीती है मतलब बीजी Congress को यदी सत्ता में आना है या सत्ता में यदी आना है तो उनको 146 सीटों में 101 सीटे चाहिए तो एक तो Congress के लिए वहाँ पे टफ होते है इसलिए आप देखेंगे 2018 में बहुत सारे factors जो Congress के पक्ष में काम कर र है इसमें आप बहुत जादा फरक नहीं कर सकते हैं धरेंद्र मोधी है जो जाहिर है भारती जंता पार्टी के पास एक बहुत बड़ा चेहरा है लेकिन Congress Party की guarantee पर यकीन करने वाले भी लगवग उतने हैं दूसरा एक जो बड़ा factor Congress Party के खिलाफ कान किया वो था ये notion कि अशो बटी भी राए मिलेगी हां मानते हैं कि दोनों एक हो गएं Congress Party का घर जो है समर गया फिर से 31% लोग मानते हैं नहीं मानने वाले यानि कि मतलब जगड़ा अभी भी है Congress Party में 32% लोग है तो जितना close जवाब आपको इन दोनों सवालों का मिला है क्या नतीज़े भी उतने ही close ह होंगे क्या कह रहा है मारवार क्या कहता है मेवार इसके नतीज़े आपके सामने रखेंगे जोदपूर जालौर और नागौर यह लोगसुभा सीटे जोड़ करके बंगता है इस रीजन की सबसे हाई प्रोफाइल कॉंस्टिवेंसी जोदपूर है मुख्यमंतरी अशोक कहल जोद्का चुनाक शेत्र सरदारपूरा यहां पर है बीजेपी के केंदरी मंतरी गजेन सिंग शिखावत जोदपूर से सांसत और यहां की जो 56 सीटे हैं यह क्या बता रही है सर्वे में आए इस पर एक नजर डालेते हैं क्या यहां पर कॉंग्रेस पार्टी कुछ बहतर कर पावा दिख रहा है 20 पर कॉंग्रेस पार्टी जीत हासिल कर सकती है यह हमारा उपीनियन पूल बता रहा है आमने दो पर जीत जो है वो अर्जित करते वे दिखाई दे रहे हैं मारवार भी भारती जंदा पार्टी के साथ और यह तो हमने जैसा बताया मुख्यमंत्री अश राजिस्तान का इलेक्शन डेफिनिटली बीजेपी को एज है यह मैं नहीं कह रहा हूं और शुरू से कह रहा हूं पट राजिस्तान में जो एक्स फैक्टर है आपने अन्ये की संख्या बहुत कम कर दियो और उसका कारण में भावेश की मजबूरी या दिक्कत समझ सकता क्योंकि अभी सीट्स डिक्लेर नी हुई है साथ तर एक लास डेट है नामांकन का उसके तीन दिन बाद तक फिर फॉर्म्स विड्रौ हो सकते हैं तो अब की बार पिछली बार भी आप देखिए अन्ये के बड़ी महत्कून भूमिका थी अन्ये में सोला तो करीं दर्दलिय के थे फिर बैशdoor की पांटी के भूम सब चास अबार आहें हैं लेकिन लोग टिकिट नहीं देगो इसको मुसलिमान को नहीं देना है उन्हें जो भी कारण है कैलाश मेगवाल 90 साल के होने को आ रहे हैं पॉमर स्पीकर हैं सबसे सीनियर विधायक हैं लेकिन उन्हें अर्जिन मेगवाल के खिलाब बयान दे दिया था उनको सेस्पेंट कर दिया गया उनको टिकेट नहीं मिल रहा वो आज कि तारिक में हमें उसका आभास नहीं लग रहा है क्योंगी आज की तारिक में जनता बीजेपी कांगरेस के बीच की बात कर देंगे लेकिन कितना आगे रहेगी कितना बागीयों और अन्य की बैसाघ्यों पर निर्भर करेंगी यह तस्मीर जो है वह दस तारिक के बात लेकिन वह उसमें इतनी गुंजाइश तो है कि यहां पर कोई अपसेट भी होता हुआ दिखाई दे सकता है जनरली लोग मान रहे हैं बीजेपी आगे चल रही है ऐसा नहीं है ऐसा नहीं है सौरब कोई अपसेट सिर्फ बच्छों मेवार में थोड़ी होगा अपसेट शेखा गया यंग लड़का तो हमारी तीस साल की राजनीती खराब हो जाएगी तो ऐसे और ऐसे कॉंग्रेस में भी कई उधारन है किशनगर में बीजेपी छोड़ा है विकास चौदरी को टिकेट दे दिया है वहाँ पिसली वार सुरेश टाक इंडिपेंडेंट जीता था अब ल जादा पेचीत भी हमें घुश जाता है अब आप ते रारेस्थान में बैटके सर रारेस्थान की जानकारी नहीं दी तो क्या बात है लेकिन मैं चाहूंगा आप मुझे थोड़ी दिलीवी भी जानकारी दे ये जो ये जो अखबारों में खबर चपी संजीव जी जो अखबारों में खबर चपी कि अशोक गहलोट जो है उन लोगों को टिकेट दिलाना चाहते हैं जो उनके वफादार रहे सचिन पाइलेट की बगावत की समय पर भी राहूल गांदी और उनकी बहस हो गई और सुनिया गांदी जी को इंट्रिवीन करना पड हाँ मैं यकीन करता हूँ बिलकुल यकीन करता हूँ क्योंकि देखे राहूल गांदी और अशोक गहलोट में कभी नहीं बनी राहूल गांदी पार्टी के अंदर एक जनरेशन चेंज चाहते हैं अशोक गहलोट स्टेटस पोईस्ट है और सबसे मजबूत नेता है राहिस्त देना लेकिन अशुक गैलत के लिए जादा मेहत कुंटा किन लोगों ने मेरी सरकार बचाई वो सारे रिपीट होने चीए तो आप यो सारे रिपीट तो हो जाएंगे लेकिन वो अगली सरकार ही नहीं बनेगी तो बचाएंगे क्या और बिगाड़ेंगे क्या तो आपने अप ने वफादार लोगों को बड़ी संख्या में अकॉम्डेट जो किया है उसका भी कहीं न कहीं खामियाज़र पार्टी भुकते ही है चले अच्छा ठीक है अब आपके आपने भी कहा कि यह सस्पेंस जो है जादा नहीं बर करार करना जी है मेवार की सीटें में 48 सीटें रखना आपके सामने राजस्तान का उपीडियन पोल स्पस्ट कर देगा किसकी सरकार बन रही है इस बार और क्या पिछले 15 दिनों में हमारे उपीडियन पोल में भी कोई अंतर देखने को मिला है कॉंग्रेस के दोनों यहीं से आते हैं अब यह सर्वे क्या कह रहा है वो आप देखीजे बीजेपी इस मेवार के इलाके में भी 2018 की तुल्ला में भी बहतर और कॉंग्रेस पार्टी की तुल्ला में तो दुगना बहतर प्रदर्शन करती भी हमें देखाई दे रही है 31 सीटों पर बीजेपी और कॉंग्रेस पार्टी 16 सीटों पर जीत हासिल मेवार में कर सकते हैं और इसके साथ पूरी 200 सीटों का सर्वे भी आपके स्क्रीन पर आ गया है आप देखिए सर्वे इंडिया टीवे और सेनेक्स का ही बता रहा है इराधिस्थान में इस बार भारती जनता पार्टी की पूर्ण महुमत की सरकार बनने की प्रभल समावना है सर्वे को लगता है सर्वे में दिखता है कि सर ये सरकार बन रही है 115 सीटों के साथ 80 सीटों के साथ नजदीक सही इस चुनाव में लेकिन पिछड रहे है अशोक गैलोथ लेकिन अगर आप फिर कहूंगा 2018 वाली हार कॉंग्रेस की याद करें तो वह 21 सीटे आई ती कि वह अभी ओपीडियन पोल कह रहा है कि गैलोथ हारेंगे लेकिन 80 सीटों तक जा सकते हैं अब ये उनके उपर है कि वो यहाँ से इस चुनाव में आगे कितनी रेस लगा सकते हैं कितनी दौड लगा सकते हैं और क्या इसको और करीब ले जाएंगे भारती जनकापा या बीजेपी इस चुनाव में अपना गैप और बना लेती है आने वाले 15 दिनों के अंदर लेकिन हमारे उपीनियन पोल में अगर आप अंतर देखें 20 अक्तूबर से 4 नमंबर के बीच का वो ट्रेंड क्या है उससे भी बहुत कुछ पता चलता है कि जो हवा बह रही है वो किस पक्ष में बह रही है तो आप देखिए उसमें सपष तौर पर दिखता है पहले उपीनियन पोल में भारती जंता पार्टी को 125 सीटे मिलती भी दिखाई दे रही थी दूसरे उपीनियन पोल में आते 10 सीटे कम हो गई यह 115 हो गई और कॉंग्रेस पार्टी को पहले उप टिकट डिस्टिब्यूशन में जो प्रॉलम ही है बीजेपी के साथ, सुरू में जैसे लग रहा था, बीजेपी वहाँ पे एक गलेक्सिय अफ लीडर्शिप के थुरू से जाना चाहती है, और वहाँ पे सब को खुस करके रहना चाहती है, लेकिन आप धीरे धीरे जैसे जैस गौर से देखें, और जिस तरह हम लोग सुरू में धुंडार वाली रीजन को देख रहे थे, उसमें आप देखें कि सचीन पाहले के बहुत बरी फैक्टर थे जिसके विसे कॉंग्रिस जीत के आई थी वहाँ पे, लोग एक नई लीडर्शिप चाहते थे, वही चीज़े बीजेपी के साथ यहां, यहां बीजेपी के साथ लोग जोड़ना चाहते हैं, बीजेपी के साथ भी हैं, बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी बनके भी उपहरें, बीजेपी सत्ता में भी है, लेकिन कहरें न, सेल्फ गोल करते करते हैं, बीजेपी धीरे धे, डाउन तो वो सारी जो फैक्टर है अपकी बातों से मैं सहमत हूं लेकिन मैं डाउन प्लेट नहीं कर तो जिस दिन आएगा जवर में दिखाऊंगा एक बाद दरा स्वांडिम जी के पास सब्सक्राइब देखें सर्वे में बीजेपी की सरकार बनती दिख रहे हैं लेकिन एक उमीद दिखाई दे रहे हैं 15 दिनों के अंदर अंदर आपका ग्राफ काफी बेहतर हुआ हमारे सर्वे में दिख रहा है देखें हमारा ग्राफ तो बहतर ही था और बैतर रहेगा आप निश्चित रुप से देखें जो आपने सर्वे दिखाया मैं आपको पता रहा हूं 130 से 50 सीट पाराफ के बीच हम जीतेंगो उसके कारण है भारती जंता पार्टी के 52 प्रत्याशी तो बहल को इनको कार रही करता ही जो है वह एकसेप्ट आपने नहीं कर रहे उनका ही समर्तनी बिनराप जंता के तो बात चोड़ यह जंता को तो पता है एक ही सवाल है यहांपे कि 500 रु पूर्वरती भाजपास सरकार के शासन को भी सबने देखा तो इन सब चीजों को ले करके आज हमारे पास हम अगर आप के शुनावायों की रोक है इसके उपर लेकिन राखी जी लेकिन ये सर्वे आपके लिए अच्छी खबर है लेकिन एक चुनाव को चुनाव को चुनाव के रूप में भारती जनता पांटी लेती है लेकिन मुझे लगता है कि सर्वे पे अभी जो एक प्रॉपर अपनी कुछ भी एक डिसिजन करना ठीक नहीं है क्योंकि ये गोश्णाव पत्र हम लोगों का आना बाग किया भी बहुत सारी सीट पे जैसे कहा 76 सीट पे तो डिक्लेरेशन ही नहीं हुआ तो अभी भी बहुत सारी सीट कॉंग्रिस की आज की दिन भी बागी है तो जिस तरह से अभी fight सामने clear नहीं हुए निश्चित तोर पे हम लोग progress करेंगे क्योंकि जिस तरह से गोश्णापत्र के माध्यम से हम लोगों के बीच में जाएंगे उन्हें Congress Party की नाकामी के साथ-साथ हम लोग क्या करेंगे उनकी बात भी करेंगे अभी भार्टी जंता Party की candidates के बारे में कह रहे हैं तो मैं सौर मुझी बता दू इनकी list में वही लोग हैं या तो वो गद्दार हैं जो 2020 के अंदर मानेसर चले गए थे या वो गद्दार है जिन्होंने पिछले साल 25 सितंबर को CLP की मीटिंग को मना कर दिया था अटेंड करने के लिए सोनिया गांदी जी की आदेश को मानने से मना कर दिया इसका मतलब है तो एल्टिमेटली वोई लोग mix करके जिन्होंने इसना किसी लेवल पर कॉंग्रेस पार्टी को छीट किया है चाहे वो मानेसर प्रकरण के माध्यम से हो या पिछले साल 25 सितंबर की CLP की मैं मीटिंग में सोनिया गांदी जी की बात नहीं मानने की बात हो तो जिस तरह अब परसों तक कंपाईल किया तो उसमें 45% वोट मिलता वा दिखाई दे रहा था कॉंग्रेस पार्टी को 42% वोट मिलता वा दिखाई दे रहा था 3% का गैप है 3% वोट का गैप सीटों में और जाधा दिखाई दे रहा है क्या संजीव जी आप इस इलेक्शन को नजदी की चुनाव क्लोज इलेक्शन के कैटेगरी में मानते हैं कि कैटेगरी में है बीजेपी की जाधा सीट सा सकती है कॉंग्रेस पार्टी से लेकिन मैं भावेश की यह नहीं कह रहा था कि उन्होंने इग्नोर किया मैं कह रहा था कि भावेश का कंपल्शन है जब तक अन्य पार्टी और भागी लोगों की सुची क्लियर नहीं होती मेरा मानना है कि जो आप 110 और 85 मतलब 195 सी तो आपने दे दी कॉंगेस और बीजेपी में ना मोदी जी के बसकी बात है ना राहूल सौनिया के बसकी बात है अन्य को कौन कंट्रोल कर सकता है रहा इसान में कौन लभा सकता है अशोक यलोद या वसंद्रा तो ले देखे जो हमने मानेसर की टाइव एक अशोक गैलोद पीछे के दरवादे से हल्प कर सकते हैं या वाई से वरसा क्योंकि अल्टिमेटली सत्ता का भी एक अलग चरितर होता है वो अपने आसपास से निदानी देना चाहती ये दोनों तो एक एक लेविल पर एक कमफ़ट जोन है उस पर तो एक्लारिफिकेशन कल और आज में हमको देखने को मिल गया